जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में ग्रहों के गोचर और वक्री का असर व्यक्ति के जीवन पर देखने को मिलता है। हर ग्रह एक निश्चित समय और निश्चित अवधि के बाद स्थान परिवर्तन करता है। इसे राशि परिवर्तन कहते हैं। अप्रैल महीने में लगभग सभी ग्रहों ने राशि परिवर्तन किया है और 10 मई से बुद्धि का कारक ग्रह माने जाने वाले बुध ग्रह वक्री अवस्था में आने वाले हैं और 3 जून तक इसी स्थिति में रहेंगे। किसी भी ग्रह का वक्री करना कुछ राशि के जातकों के लिए लाभदायक सिद्ध होता है। यहाँ हम जानेंगे बुध के वक्री अवस्था से किन तीन राशियों की किस्मत खुलने वाली है। इन तीन राशि के जातकों का सितारा बहुत ही बुलंद रहने वाला है। सबसे पहली राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों को पुराने निवेश से अच्छा लाभ मिलेगा। परीक्षा में विद्यार्थियों को सफलता हासिल होगी। वहीं अगर किसी नए काम की शुरुआत करना चाह रहे हैं तो कर सकते हैं, समय बेहद शुभ है। बिजनेस में भी अच्छा लाभ दिखेगा। दूसरी राशि है कर्क राशि। कर्क राशि के लोगों के लिए ये समय बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। आय के एक से अधिक साधन बनेंगे। रुके हुए और अटके हुए कामों को पूरा करने की संभावना भी बन रही है। बिजनेस में वृद्धि के प्रबल योग बनेंगे। नए दोस्त बनेंगे, अधिकारियों से संबंध मजबूत होंगे। तीसरी राशि है मीन राशि। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस राशि के लिए बुध वक्री लाभकारी साबित होने वाले हैं। इन जातकों को लाभ होने की संभावना है। कार्यस्थल पर आप अपनी योग्यता दिखाकर, अपनी काबिलियत दिखाकर स्थिति को बहुत बेहतर बना लेंगे। इसके अलावा प्रेम के लिहाज से भी यह समय मीन राशि के लिए बहुत ही शुभ साबित होगा। यात्रा के योग बन रहे हैं। इस अवधि में की गई यात्रा आपके लिए विशेष रूप से फलदायी होगी। किसी काम की नई शुरुआत के लिए समय बेहद शुभ है। तो दोस्तों, ये थी वो तीन राशियां जो बुध के वक्री होने से लाभान्वित होने वाली हैं, माला माल होने वाली हैं। ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।